सब्सक्राइब कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों म्यूजिक तो आप सभी शायद सुनते होंगे और ऐसे में यूज करते होंगे अलग अलग Earphones या फिर हेडफोन्स को, और अक्सर आप मुझसे भी पूछते रहते हैं कि बजट ईयरफोन सबसे अच्छे कौन से हैं। तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपके लिए लेके आया हूं एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, बल्कि खूब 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 सारे यहाँ पे तरह तरह के Earphones बताऊंगा कि कौन से अच्छे हैं, कौन से घटिया हैं, कौन से खरीदने चाहिए, कौन से नहीं खरीदने चाहिए। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मेरे पास में बहुत सारे, और बहुत सारे का मतलब वाकई में बहुत सारे Earphones हैं, इनको काफी टाइम से यूज कर रहा हूं, सभी को इंडिविजुअली टेस्ट भी किया है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले जो आते हैं करीब 497 रुपीज के house of Marley little bird. कहाँ गए लिटिल बर्ड? लिटिल बर्ड हमारे ये रहे। और ये दोस्तों जो ये लिटिल बर्ड वाले Earphones हैं, बिल्कुल परचेज मत करना, अपनी प्राइस के लिए अच्छे नहीं हैं। आपको और अच्छे ऑप्शंस बताने वाला हूं, तो इनसे दूर रहो। जो जो मैं रेकमेंड कर रहा हूं वो आपको बताऊंगा लिस्ट में नीचे अपने डिस्क्रिप्शन वगैरह में, लेकिन जो रेकमेंड नहीं कर रहा हूं उसका कहीं पे भी कोई भी लिंक नहीं देने वाला हूं, क्योंकि गलती से क्या पता आपने परचेज कर लिया, बाद में आपका लॉस हो जाएगा। तो ये जो हाउस ऑफ मार्ले के लिटिल बर्ड हैं वो खाली दिखने में अच्छे लगते हैं, क्वालिटी के मामले में इतने अच्छे नहीं हैं और बढ़िया ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, तो भैया प्लीज़ वो परचेज मत करो। दोस्तों उसके बाद में आते हैं Amazon Basics. 499 रुपीज़ के आपको मिलते हैं, बिल्कुल बेसिक सी पैकेजिंग में आते हैं जो ये वाले हैं बेसिकली। ये गया, और जो दूसरे वाला है वो कहाँ गया भाई, खो जाते हैं यार ऐसे। तो ये जो है दोस्तों Amazon Basics, ये अच्छे हैं काफ़ी, जो बेस है वो भी अच्छा है, लेकिन वोकल्स इतने अच्छे आपको नहीं मिलेंगे, तो वो एक इनका कॉन भी है, लेकिन ये डिसेंट है, पाँच सौ रुपये के अंदर आप ले सकते हैं। दोस्तों इसके ऊपर अगर मैं जाऊंगा तो फिर आते हैं पैनासोनिक के RP-TC125, जो कि हैं किधर गए पैनासोनिक, पैनासोनिक, पैनासोनिक ये वाले हैं। तो यहाँ पे इनका बेस काफ़ी ज़्यादा है यार, और बेस की वजह से क्या हो रहा है, इतना ज़्यादा आपको बेस मिल रहा है कि जो वोकल्स है ना वो इतने क्लियर नहीं आ रहे हैं, और वोकल्स क्लियर नहीं आ रहे हैं, जो हाईज हैं वो भी एकदम मफल्ड से हैं, तो वो एक बात है। लेकिन हाँ, अगर आप बात करते हो खाली बेस की तो ये करीब पाँच सौ चालीस रुपये के आते हैं, तो ऐसे में अच्छा ऑप्शन हो सकता है। फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी कंफर्टेबल है, तो ये आप ट्राई कर सकते हो। दोस्तों इसके बाद में जो अगला ऑप्शन है वो है स्कल कैंडी के जिब। भाई इनकी क्या बात करूँ, ये एकदम बच्चों वाले ईयरफोन है, आ, मतलब रंग बिरंगे कलर्स हैं, बिल्कुल एकदम बेसिक सी क्वालिटी है इनकी, और आवाज़ को तो भूल जाओ, बिल्कुल ही परचेज मत करना इनको भूल के भी। तो ये जो है स्कल कैंडी के जिब फाइव सेवेंटी नाइन रुपीज़ के हैं और इनसे लाख गुना बेहतर जो है वो है Audio Technica का CLR100। ये कहाँ गया, ये वाला। तो ये जो Audio Technica का CLR100 दोस्तों, ये भी फाइव सेवेंटी नाइन रुपीज़ का आता है। माइक इसमें नहीं मिलता है, माइक अगर आपको चाहिए तो आपको थोड़े से और पैसे खर्च करने पड़ेंगे, लेकिन जो साउंड क्लैरिटी है और क्वालिटी है मतलब कमाल, एकदम फर्स्ट क्लास। बस जो क्वालिटी है ना बिल्ड की वो इतनी अच्छी नहीं है, तो आपको लगता है कि बहुत ही डेलिकेट सा है, ध्यान से नहीं रखोगे तो खराब हो सकता है, लेकिन क्वालिटी बहुत कमाल की मिलती है। फाइव सेवेंटी नाइन रुपीज़ के अंदर Audio Technica का ये CLR100 आप ले लो, बहुत ही मजेदार कमाल की Earphones हैं। दोस्तों इसके बाद में और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आता है JBL का T150A। वो फिलहाल मेरे पास में मेरे गले में नहीं है, लेकिन मैंने पर्सनली बहुत यूज किया है, तो आप वो भी ले सकते हो। कमाल का बेस मिलता है, कमाल की Earphones हैं, प्राइस वेरी करती रहती है, चेक कर लो, जहां पे सस्ता मिलता है वहां से ले लो। नॉर्मली 600 650 के आसपास का होना चाहिए। अगर आपको थोड़ा सा बेस इतना ज़्यादा नहीं पसंद है, अगर आपको एकदम बैलेंस साउंड चाहिए, तो यहाँ पे जो मैंने यूज़ किए हैं ये हैं JBL के ही C100SI, और ये भी बहुत ही कमाल के हैं, बहुत ही अच्छी फिटिंग है। बस बात वही है, थोड़ा सा जो वायर है वो डेलिकेट लगता है, लेकिन ये भी अच्छे हैं। और जो इनकी प्राइस आ रही है वो है सेवन ट्वेंटी फाइव रुपीज़। दोस्तों इसके ऊपर आगे बढ़ते हैं तो आप सभी के बहुत सारे यूजर्स के फेवरेट होंगे, जो मैंने ट्राई किया और मेरे को भी काफ़ी पसंद आया, वो है ये Sennheiser का CX 180। ये जो है करीब आता है आठ सौ रुपये की प्राइस में, और ऐसे में आ, मतलब आपको अच्छी क्वालिटी मिलती है। यहाँ पे जो केबल की क्वालिटी मैं बोलूँगा वो अच्छी है, लेकिन दिखने में लगता है कि काफ़ी फ्लिम्जी है, बिल्कुल एकदम पतली सी अजीब सी केबल है, लेकिन वैसे ड्यूरेबल मुझे लगा, मैंने अपने जब इनको यूज़ किया तो ऐसे में ये एक अच्छे ऑप्शंस हैं। यहाँ पे आपको माइक नहीं मिलता है यार, तो ये इनका एक कॉन है। अदरवाइज मैं बोलूँगा तो काफ़ी अच्छी Earphones है, आठ सौ रुपये की प्राइस रेंज में आपको अच्छा बेस मिलता है और ऑल टुगेदर अच्छी साउंड भी मिलती है। दोस्तों इसके ऊपर जाएंगे तो आते हैं सोनी वाले, और ये हैं सोनी के चमचमाते हुए MDR EX150AP। इनकी जो प्राइस है वो है करीब नौ सौ रुपए के आसपास, और ऐसे में ये वाले Earphones भी काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे आपको उतना बेस नहीं मिलता है। जो साउंड क्वालिटी है वो मैं बोलूँगा कि अच्छी है अपनी प्राइस के हिसाब से, लेकिन अगर थोड़ा सा बेस और अच्छा होता तो अच्छी बात होती थी, वरना ये जो है ये काफ़ी अच्छी। और यहाँ पे जो इनकी वायर की क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी पसंद आई है सोनी के इन MDR EX150 के अंदर। दोस्तों इसके ऊपर जाएंगे तो आते हैं 1MORE के पिस्टन, ये रहा ये वाला 1MORE का जो पिस्टन फिट है उसकी प्राइस है एक हज़ार रुपये। यहाँ पे जो वायर क्वालिटी है वो बहुत ही कमाल की है और जो ऑडियो क्वालिटी है वो भी बहुत बढ़िया है। यहाँ पे आपको कंप्लीट बैलेंस मिलता है लोज, मिड एंड हाइज के अंदर, और ये जो है ये एक अच्छा ऑप्शन है। एक हज़ार रुपये अगर आप खर्च करते हो तो आपको एकदम बैलेंस साउंड मिलेगा, और ये है 1MORE का पिस्टन फिट। दोस्तों इसके ऊपर अगर आप जाते हो तो यहाँ पे आपको जो ऑप्शंस मिलेंगे उसके अंदर है house of Marley smile Jamaica.
ये वाले वो Earphones हैं भाई, बिल्ड क्वालिटी के मामले में कमाल, मतलब बहुत ही शानदार जो आपको वायर मिलता है, कंप्लीटली ब्रेडेड केबल है और वुडन Earphones हैं, दिखने में कमाल, बिल्ड क्वालिटी में कमाल, लेकिन साउंड, ओ भैया क्या काम कर रहे हो यार आप। ग्यारह सौ नब्बे रुपए के हो, करीब बारह सौ रुपए के आते हैं। साउंड क्वालिटी जो है वो भाई अच्छी नहीं है। इससे बढ़िया आपको मिल जाएगा ऑप्शन अगर आप ले रहे हो 1MORE का पिस्टन फिट। अगर आपको बजट लेना है तो आप ले सकते हो JBL का T150 या फिर Audio Technica का CLR100 वगैरह। ये बारह सौ रुपए के लायक नहीं है, खाली दिखने में अच्छे हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन साउंड के मामले में मैं इनको रेकमेंड नहीं करता हूं। दोस्तों इसके ऊपर जाएंगे तो आते हैं बोट के बेस हेड्स। कहाँ गया हमारा बोट, बोट बोट ये वाला। तो ये जो है बोट के बेस हेड्स, यहां पे इनके बारे में मैं अच्छा क्या बोलूं यार, मेरे पैसे वेस्ट हो गए। ये करीब तेरह सौ रुपए के हैं और अजीब से Earphones हैं ये। हालांकि क्वालिटी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, केबल अच्छी है, डिजाइन अच्छा है, सेम स्टोरी है हाउस ऑफ मार्ले वाली, और भाई सेंस नहीं है लेने का, क्लैरिटी नहीं है यार साउंड के अंदर। तो ये जो है वो तेरह सौ रुपए के लायक नहीं है बिल्कुल भी, तो ये आप मत लीजिएगा, मैं इनको भी रेकमेंड नहीं करता हूँ। दोस्तों इसके बाद में अगर आपको चाहिए वायरलेस ऑप्शन, तो यहाँ पे मैं ये वाला यूज कर रहा हूँ, किधर गया इसका तार दूसरा, ये वाला, ये आता है टैग की तरफ से T07, जो प्राइस है वो है करीब पंद्रह सौ सोलह सौ के आसपास। ये काफी अच्छे हैं अगर आपको चाहिए वायरलेस ऑप्शंस, और बैलेंस्ड साउंड है, जो बेस है वो इतना ज्यादा नहीं कहूंगा लेकिन एडिक्वेट है, और जो बैटरी लाइफ है वो है करीब साढ़े चार घंटे के आसपास। तो ऐसे में ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आपको चाहिए एक वायरलेस ऑप्शन, जो कि है टैग का T07। और बस दोस्तों यही कंप्लीट लिस्ट है। अगर मैं आपको दोबारा एक बार स्टार्टिंग से बता दूं, house of Marley little bird मतलब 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 Amazon Basics पांच सौ रुपए का ले सकते हो। उसके ऊपर आता है पैनासोनिक का RP-TC125, ये ले सकते हो फाइव फोर्टी रुपीज का, ओके है। स्कल कैंडी का जिब भैया भूल के भी मत लेना। दोस्तों इसके ऊपर आता है Audio Technica का CLR100 ले सकते हो। इसके ऊपर JBL का T150 है, C100SI है, वो भी ले सकते हो। स्कल कैंडी का जो CX 180 है वो भी ले सकते हो। सोनी का MDR EP150 है वो भी ले सकते हो। इसके बाद में आएगा पिस्टन फिट 1MORE की तरफ से, वो भी ले सकते हो। ये वाले मत लेना, बोट और हाउस ऑफ मार्ले जमाइका दोनों के दोनों, और जो ये टैग का T07 है ये भी ले सकते हो। तो ये हैं दोस्तों कंप्लीट Earphones जिनको मैं रिकमेंड करता हूं अपनी अपनी प्राइस रेंज में। आ, बिल्ड क्वालिटी के मामले में थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो सकता है, उसके अलावा जो साउंड है यार वो पर्सनल चीज होती है भाई, हो सकता है जो चीज मुझे पसंद आए वो आपको पसंद में ना आए, लेकिन जिस जिसको मैंने रिकमेंड किया है वो एकदम अच्छे Earphones हैं। आप अपने बजट के हिसाब से कोई भी मर्जी जो आपका चूज कर लो और आपको सभी के अंदर अच्छे ऑप्शंस मिलेंगे। बजट के अंदर पाँच सौ रुपए का भी है, ऊपर जाओगे तो ये सोलह सौ रुपए का भी है, बीच में हजार रुपए के ऑप्शंस भी हैं, आठ सौ का भी है, नौ सौ का भी है। आपकी मर्जी, आपका पैसा। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको अगर सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक या शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोज लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।